हमारा नेक्स्ट टॉपिक है comparative anatomy of ear. Ear की Comparative anatomy पढ़ने से पहले एक बार इंटरनल ईयर का स्ट्रक्चर देखते हैं अपन। जो इंटरनल ईयर होता है उसमें दो पार्ट्स होते हैं, एक तो बोनी लेब्रिंथ होता है और एक मेम्ब्रेनस लेब्रिंथ होता है। और ये जो मेम्ब्रेनस लेब्रिंथ होता है उसमें तीन सेमी सर्कुलर डक्ट होती है, तीन डक्ट बोल दो या कैनाल बोल दो एक ही बात है। एंटीरियर कैनाल, लेटरल कैनाल और पोस्टीरियर कैनाल, ये तीन कैनाल होती है। और इन तीन कैनाल का काम क्या होता है, ये जो बॉडी होती है उसको बैलेंस, उसमें बैलेंस बनाए रखती है। फिर ये जो तीन कैनाल हैं इनसे दो स्ट्रक्चर अटैच होते हैं, सैक अटैच होते हैं, जिनको अपन क्या बोलते हैं, यूट्रिकल और सेकुली बोलते हैं। इनको क्या बोलते हैं, यूट्रिकल बोल दो या यूट्रिकुलस बोल दो या सेकुली या सेकुलस बोल दो, एक ही बात है। तो और क्या होता है, इनर, इन, इंटरनल ईयर में यूट्रिकल प्रेजेंट होता है और सेकुलस प्रेजेंट होता है। फिर उसके बाद में ये क्या आपको ये स्नेल शेप का जो स्ट्रक्चर है जिसको अपन क्या बोलते हैं, कोक्लिया बोलते हैं। फिर ये जो अपन ने ये सर्कुलर, सेमी सर्कुलर डक्ट या कैनाल देखी, वो हर जो कैनाल होती है वो एंड होती है, किस में एंड होती है, एम्फुला में एंड होती है। और ये जो एम्फुला में एंड होती है, एम्फुला में क्या प्रेजेंट होता है, सेंस ऑर्गन प्रेजेंट होता है, जिसको अपन क्या बोलते हैं, क्रिस्टे बोलते हैं। ये जो एम्फुला में क्या प्रेजेंट होता है, क्रिस्टे विथ एम्फुला, एम्फुला में क्रिस्टे प्रेजेंट होता है, जो क्या होता है, एक सेंस ऑर्गन होता है। और ये इसका फंक्शन क्या होता है, ये जो हेड का मूवमेंट होता है किसी भी डायरेक्शन में उसको क्या करता है, ये डिटेक्ट करता है। इसको अपन क्या बोलते हैं, काइनेटिक सेंस बोलते हैं। जो काइनेटिक सेंस होता है उसको डिटेक्ट करता है कौन, ये क्रिस्टा। और क्रिस्टा कहाँ होता है, एम्फुला में। एम्फुला कहाँ होता है, ये जो तीन सेमी सर्कुलर डक्ट होती है उनका जो एंड होता है वहाँ पे एम्फुला प्रेजेंट होता है और उसमें क्या होता है, क्रिस्टा प्रेजेंट होता है। और ये क्या करता है, जो भी हेड का मूवमेंट होता है उसको डिटेक्ट करता है। तो ये अपन ने इंटरनल ईयर का स्ट्रक्चर देखा। अभी अपन Comparative anatomy पढ़ेंगे तो अच्छे से अपन को क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट अपन स्ट्रक्चर पढ़ने के बाद में Comparative anatomy देखते हैं। तो सबसे पहले साइक्लोस्टोम में क्या होता है, मोस्ट प्रिमिटिव ईयर प्रेजेंट होता है। जो साइक्लोस्टोम का ईयर होता है वो क्या होता है, मोस्ट प्रिमिटिव होता है। और उसमें अपन ने देखा था तीन सेमी इन इंटरनल ईयर में क्या होता है, तीन सेमी सर्कुलर कैनाल होती है। तो यहाँ पे साइक्लोस्टोम में सिर्फ सिंगल कैनाल प्रेजेंट होगी और यहाँ पे जो एम्फू जो कैनाल होगी वहाँ पे क्या होगा, एम्फुला होगा। एम्फुला अपन ने देखा था जो सेमी सर्कुलर कैनाल होती है उसके एंड पे क्या प्रेजेंट होता है, एम्फुला प्रेजेंट होता है। फिर लैम्प्रे और दूसरे साइक्लोस्टोम की बात करें तो इनमें क्या होता है, दो सेमी सर्कुलर कैनाल होती है। साइक्लोस्टोम में तो एक ही सेमी सर्कुलर कैनाल होती है, बल्कि लैम्प्रे और दूसरे साइक्लोस्टोम में दो कैनाल होती हैं। और कैनाल के साथ साथ यूट्रिकुलस और सेकुलस भी प्रेजेंट होता है इनमें। और इनमें जो मेम्ब्रेनस लैम्ब्रिंथ होता है वो क्या होता है, डीजनरेटेड होता है, क्योंकि ये एक्टोपैरासाइट रहते हैं तो उसकी वजह से इनका जो मेम्ब्रेनस लैम्ब्रिंथ होता है वो क्या होता है, डीजनरेटेड होता है, क्योंकि इनको सेंस ऑर्गन की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती क्योंकि ये एक्टोपैरासाइट रहते हैं। फिर इनकी जो ट्यूब होती है वो लाइंड रहती है एपिथेलियल सेल से और वहाँ पे क्या प्रेजेंट होते हैं, सेंसरी प्रोसेस होते हैं जो इनको बॉडी पोजीशन को इंडिकेट करते हैं। तो लैम्प्रे और दूसरे साइक्लोस्टोम में क्या होता है, इनका जो मेम्ब्रेनस लैम्ब्रिंथ होता है वो डीजनरेटेड होता है। यहाँ पे दो कैनाल्स प्रेजेंट होती हैं, दो सेमी सर्कुलर कैनाल्स प्रेजेंट होती हैं, यहाँ पे यूट्रिकुलस और सेकुलस प्रेजेंट होता है। और इनकी जो ट्यूब होती है वहाँ पे क्या होते हैं, सेंसरी प्रोसेस होते हैं जो इंडिकेट करते हैं उनकी बॉडी पोजीशन को। फिर फिशेस की बात करें तो जितने भी vertebrates होते हैं उनमें क्या होता है, इनर ईयर होता है। इनर ईयर को इनर ईयर बोल दो या मेम्ब्रेनस लैम्ब्रिंथ बोल दो। और यहाँ पे जो मेम्ब्रेनस लैम्ब्रिंथ या इनर ईयर होता है वो एम्बेडेड होता है ओटिक कैप्सूल में। जो स्कल का ओटिक कैप्सूल होता है उसमें एम्बेडेड रहता है इनर ईयर या फिर मेम्ब्रेनस लैम्ब्रिंथ। फिर यहाँ पे मेम्ब्रेनस लैम्ब्रिंथ की बात करें तो फिशेस में क्या होते हैं, अपन ने देखा था उसमें मेम्ब्रेनस लैब्रिंथ में क्या होता है, तीन सेमी सर्कुलर कैनाल होती हैं। तो अपन ने साइक्लोस्टोम में देखा था वहाँ पे एक कैनाल होती है सेमी सर्कुलर कैनाल। लैम्प्रे और दूसरे साइक्लोस्टोम में अपन ने देखी थी दो कैनाल होती हैं। और फिशेस में क्या होती हैं, तीन सेमी सर्कुलर कैनाल होती है। और यहाँ पे भी क्या होता है, यूट्रिकुलस और सेकुलस प्रेजेंट होता है। फिर उसके बाद में बात करें तो फिशेस में क्या होता है, एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है लेगेना का, जो कि माना जाता है कि कॉकलिया का फोर रनर होता है। हायर vertebrates में अपन ने देखा था, अभी इंटरनल ईयर का स्ट्रक्चर पढ़ा था, वहाँ पे snake like snail like structure होता है जिसको अपन ने कोकलिया बोला था। तो फिशेस में क्या होता है, जो सेकुलस होता है, फिशेस में अपन ने दो सैक देखे थे, यूट्रिकुलस और सेकुलस। ये सेकुलस क्या करता है, एक डाइ डाइवर्टिकुलम का फॉर्मेशन करता है और उसको क्या बोलते हैं अपन, लेगेना बोलते हैं। और ये लेगेना क्या क्या होता है, ऐसा माना जाता है ये लेगेना क्या है, कोकलिया का फोर रनर है। इस लेगेना से बाद में क्या होगा, कोकलिया का डेवलपमेंट होगा हायर vertebrates में। फिर फिशेस में जो ईयर होता है वो क्या करता है, पोस्चर और इक्विलिब्रियम का काम करता है। फिर उसके बाद में टीलियोस्ट फिश की बात करें तो टीलियोस्ट फिश में क्या होता है, ये टीलियोस्ट फिश में अपन ने देखा था स्विम स्विमिंग ब्लैडर प्रेजेंट होते हैं इनमें। तो ये स्विमिंग जो ब्लैडर होते हैं वो एज ए हाइड्रोफोन का काम करते हैं। और इनमें क्या होता है, जो वाटर में जो साउंड वेव होती है वो क्या करती है, जो बाहर वाटर में साउंड वेव होती है उससे सिमिलर फ्रिक्वेंसी क्रिएट होती है इनके स्विम ब्लैडर में। उसकी वजह से क्या होता है, साउंड का ट्रांसमिशन होता है with the help of Weberian ossicle. यहाँ पे वेबेरियन ऑसिकल होते हैं जो क्या काम करते हैं, बाहर जो वाटर होता है और जो उसी की उसी बाहर जो वाटर होता है उसकी सेम फ्रीक्वेंसी को वो क्रिएट करते हैं स्विम जो उनका ब्लैडर होता है। और फिर क्या होता है, जो साउंड वेव प्रोड्यूस होती है और वो कहाँ ट्रेवल होती है, फिर इनर ईयर में ट्रेवल होती है with the help of Weberian ossicle. फिर ये वेबेरियन ऑसिकल से कहाँ आ जाता है, वो वाइब्रेशन सेकुलस में आ जाती है और उसके बाद में वो इसकी हेल्प से जो टीलियोस्ट फिश होती है वो वाटर में जो साउंड होता है उसको परसीव कर लेती है। तो यहाँ याद रखना जो टीलियोस्ट फिश होती है वहाँ पे क्या प्रेजेंट होते हैं, वेबेरियन ऑसिकल्स प्रेजेंट होते हैं। आपसे पूछ सकते हैं कि वेबेरियन ऑसिकल्स कहाँ प्रेजेंट होते हैं, तो वेबेरियन ऑसिकल टीलियोस्ट फिश में प्रेजेंट होते हैं। और इनमें ये जो स्विम ब्लैडर होता है उसकी हेल्प वो एज ए एक्ट करता है हाइड्रोफोन।
फिशेस के बाद टेट्रापोड्स की बात करें तो अपन ने फिशेस में क्या देखा था, वहाँ पे सिर्फ इंटरनल ईयर का डेवलपमेंट हुआ था। अभी टेट्रापोड्स में क्या होगा, मिडल ईयर होगा, वो भी क्या हो जाएगा, डेवलप हो जाएगा। और मिडल ईयर में क्या होते हैं, ईयर ऑसिकल होते हैं, तीन ईयर ऑसिकल होते हैं, स्टेपियस, मेलियस और इनकस। तो यहाँ पे क्या होगा, एक ईयर ऑसिकल डेवलप हो जाता है, कौन सा वाला, स्टेपस वाला। फिर उसके बाद में यहाँ पे टेट्रापोड्स में जो आउटर ईयर होता है वो भी डेवलप हो जाता है। उसमें क्या डेवलप होता है, जो आउटर ईयर कैनाल होती है जिसको अपन एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटर्स भी बोलते हैं, वो भी क्या हो जाती है, डेवलप हो जाती है। तो फिशेस में क्या होता है, सिर्फ इंटरनल ईयर डेवलप होता है, और टेट्रापोड्स में क्या होता है, इंटरनल ईयर के साथ साथ मिडल ईयर और उसमें एक ईयर ऑसिकल भी डेवलप हो जाता है जिसको स्टेपस बोलते हैं, और आउटर ईयर डेवलप हो जाता है, उसमें जो ईयर कैनाल होती है वो डेवलप हो जाती है। फिर एम्फीबियंस की बात करें तो जो यूरोडेला और एफोडा होता है उनमें एक्सटर्नल और मिडल ईयर जो होता है वो एब्सेंट होता है, उनमें सिर्फ इनर ईयर प्रेजेंट होता है जो क्या काम करता है, बैलेंस और पोस्चर मेंटेन करने का काम करता है। फिर जो एन्यूरेंस होते हैं उनमें हियरिंग पावर इवोल्व होता है और उनमें जो मिडल ईयर होता है वो डेवलप होता है, और मिडल ईयर में क्या डेवलप होता है, टिम्पैनिक मेम्ब्रेन डेवलप होता है। फिर टिम्पैनिक मेम्ब्रेन के साथ साथ यहाँ पे एक ईयर ऑसिकल डेवलप होता है जिसको अपन क्या बोलते हैं, स्टेपिस बोलते हैं। तो अपन ने एम्फीबियंस में क्या देखा, जो यूरोडेला और एपोडा क्लास होती है उनमें क्या होता है, सिर्फ इनर ईयर प्रेजेंट होता है और एक्सटर्नल और मिडल ईयर एब्सेंट होता है। फिर जो एन्यूरेंस होते हैं उनमें थोड़ा इवोल्यूशन होता है और उनमें क्या होता है, जो मिडल ईयर होता है वो डेवलप होता है, और मिडल ईयर में क्या डेवलप होता है, तो टिम्पैनिक मेम्ब्रेन डेवलप होती है और एक ईयर ऑसिकल डेवलप होता है स्टेपिस। फिर अपन बात करें तो यहाँ पे जो लेगना होता है वो क्या होता है, वो थोड़ा सा डेवलप होता है और उसका क्या फॉर्मे, उससे क्या फॉर्म होता है, कोक्लिया का फॉर्मेशन होता है। और ये कोक्लिया हायर जो vertebrates होते हैं उनमें ये कोक्लिया से क्या, किसका फॉर्मेशन होता है, कोक्लियर डक्ट का फॉर्मेशन होता है। और उस कोक्लियर डक्ट में क्या होता है, ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई होता है जो कि एक्चुअल रिसेप्टिव, रिसेप्टिव स्ट्रक्चर होता है। तो अपन ने एम्फीबियंस में अपन को ये याद रखना है, यहाँ पे क्या होता है, मिडिल ईयर डेवलप होता है, मिडिल ईयर में टिम्पैनिक मेम्ब्रेन और स्टेपस डेवलप होता है। रेप्टाइल्स एंड बर्ड्स की बात करें तो यहाँ पे जो लेगना होता है वो एलोंगेट होता है और फिर क्या होता है, कोक्लिया का फॉर्मेशन होता है और उस कोक्लिया से फिर क्या बनता है, कोक्लिया में क्या होता है, ऑर्गन ऑफ कोर्टाई का फॉर्मेशन होता है। फिर यहाँ पे जो एक्सटर्नल ईयर होता है उसका भी डेवलपमेंट होता है और एक्सटर्नल ईयर में जो ऑडिटरी कैनाल होता है वो डेवलप होता है। फिर स्नेक्स की बात करें तो स्नेक्स में एक्सटर्नल और मिडल ईयर जो होते हैं वो एब्सेंट होते हैं। फिर स्नेक जो सुनते हैं वो कैसे सुनते हैं, उनमें जो ग्राउंड पे साउंड वाइब्रेशन होती है वो ट्रेवल करती है उनके लोअर जो, जो में, फिर लोअर जो से जो क्वाड्रेट बोन होता है, क्वाड्रेट बोन से फिर कॉलुमुला में जाती है, फिर वहाँ से इनर ईयर में जाती है। इसकी वजह से जो स्नेक्स होते हैं वो जो एयर में जो साउंड होती है उसको वो सुन नहीं पाते, वो सिर्फ जो अर्थ पे या जो ग्राउंड पे जो साउंड वाइब्रेशन होती है सिर्फ उनको वो डिटेक्ट कर सकते हैं, उनको सुन सकते हैं, बट जो एयर में जो साउंड प्रेजेंट होता है उसको नहीं सुन सकते। फिर बर्ड्स की बात करें तो बर्ड्स में ये जो लेगना होता है वो और ज़्यादा सेंसिटिव हो जाता है और उस, और उससे क्या होता है, ये उनके जो बर्ड्स के जो ईयर है वो और ज़्यादा सेंसिटिव हो जाते हैं और उनका जो हियरिंग पावर है वो और ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है।
फिर मैमल्स की बात करें तो मैमल्स में जो कॉक्लियर डक्ट होती है वो क्या हो जाती है, स्पायरी स्पाइरली कॉइल्ड हो जाती है। फिर यहाँ पे क्या होता है, जो एक्सटर्नल ईयर होते हैं वो अपन ने देखा था रेप्टाइल्स और मैमल्स में ऑडिटरी कैनाल तो डेवलप हो गई थी, बट जो मैमल्स होते हैं उनमें जो ऑरिकल या पिना होता है, जो कार्टिलेजिनस पिना होता है एक्सटर्नल ईयर में, वो डेवलप हो जाता है। और ये पिना क्या काम करता है, ये कलेक्ट करता है साउंड वेव को और फिर उनको डायरेक्ट करता है एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटस में। फिर यहाँ पे जो सिंगल कॉलमुला होता है वो अब तीन जो मिडल ईयर होता है वहाँ पे अब, अब तक अपन ने देखा था सिर्फ क्या प्रेजेंट थी, एक ईयर ऑसिकल प्रेजेंट थी, कौन सी वाली, स्टेपेज वाली, बट यहाँ पे बाकी के जो दो ईयर ऑसिकल हैं वो भी यहाँ पे डेवलप हो जाते हैं, मेलियस और इनकस। तो मैमल्स में क्या हो जाता है, पूरा इंटरनल ईयर, मिडल ईयर और एक्सटर्नल ईयर अच्छे से डेवलप हो जाता है। तो ये अपन ने देखा ईयर की Comparative anatomy.